रोमानिया के एक छोटे से गाउं में जिंदा पथर पाए जाते हैं इस बाद पर भरोसा करना मुश्किल लगे पर लोगों ने ही ने ये नाम दिया है असर में इपथर अपना आकार बदलते रहते हैं यूँ तो पत्थरों को आकार बदलने में सेकड़ों साल लगते हैं मगर इन पत्थरों को आकार इतनी जल्दी बदलता है कि जैसे ये जिन्दा हो दुनिया भर के जियोलोजिस्ट इन पत्थरों पर रिसर्च कर चुके हैं इसका कारण इन में मौझूद mineral salt की भारी मात्रा हो सकती है जो पानी के पड़ते ही फैलने लगती है खलंक इस बात को अभी तक सिद्ध नहीं किया जा सका है और पूरी दुनिया से रोमानिया के इस छोटे गाउं में इन जिन्दा पत्थरों को देखने लोग पहुंचते हैं मिलम नूज जिपोर्ट